तो दोस्तों, जैसा कि आप सब लोगों को याद होगा कि भारत पहले से ही हमारे पास में जो हमारे रॉकेट सिस्टम है, ख़ास तौर पर अगर आप भारत के अंदर हमारी Drdo के द्वारा बनाए गए पिनाका रॉकेट सिस्टम की बात करते हैं, जो कि अभी के लिए 35 से लेकर के 40 किलोमीटर की रेंज के साथ में आते हैं। इसके बाद में अब हम इनके एक्सटेंडेड रेंज वेरिएंट्स के ऊपर काम कर रहे हैं, जो कि 60 से लेकर के 70 किलोमीटर की रेंज के साथ में आएंगे और ये गाइडेड रॉकेट्स होंगे। और भारत इन रॉकेट्स को सफलतापूर्वक अर्मेनिया को यहाँ पर एक्सपोर्ट भी कर चुका है और इस डील की जो कॉस्ट थी वो लगभग 3000 करोड़ के आसपास की रही थी। तो यहाँ पर सक्सेसफुल एक्सपोर्ट के बाद में भारत के अंदर जो रॉकेट सिस्टम है तो इनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा बड़े स्केल के ऊपर काम किया जा रहा है, ना केवल हमारी Drdo के द्वारा बल्कि भारत के अंदर हमारी जो प्राइवेट इंडस्ट्रीज़ है तो इनके द्वारा भी अपने नए रॉकेट सिस्टम को बनाया जा रहा है, जिससे कि ये भी आने वाले समय में हमारे डोमेस्टिक और साथ में जो एक्सपोर्ट ऑर्डर है इनको कैच कर सके। तो दोस्तों, यहाँ पर एक और बड़ी डेवलपमेंट सामने निकल करके आई है, जो ना केवल भारत की रॉकेट सिस्टम और रॉकेट फोर्स को मजबूत बनाएगी, बल्कि इससे आने वाले समय में जो एक्सपोर्ट मार्केट है खास तौर पर रॉकेट्स की, तो वहाँ पर भी भारत का और ज़्यादा दबदबा होने वाला है। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी लोग वीडियो को लाइक करके comment सेक्शन में जा करके जय हिंद comment कर दीजिएगा। तो दोस्तों, जैसा कि पिनाका रॉकेट सिस्टम के कई वेरिएंट्स आप सब लोगों को देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से अनगाइडेड वेरिएंट्स भी है और गाइडेड भी है। और इसके अलावा जो मौजूदा हमारी Drdo के द्वारा पिनाका Mk2 ER के ऊपर काम किया जा रहा है, तो ये जो रॉकेट सिस्टम है ये 90 किलोमीटर की रेंज के साथ में आता है। लेकिन दोस्तों, इसके बाद में अब हमारी Drdo इसके दो और नए वेरिएंट्स के ऊपर काम करेगी, जिसे पिनाका Mk3 ER कहा जा रहा है। और ये जो दोनों वेरिएंट्स होंगे तो ये गाइडेड रॉकेट सिस्टम होंगे और इनके अलावा इनकी जो मैक्सिमम रेंज है तो वो 120 से लेकर के 200 किलोमीटर के आसपास में रहने वाली है। और अगर आप रॉकेट सिस्टम की बात करते हैं तो ये जो रेंज है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी मानी जाती है, क्योंकि जो रॉकेट सिस्टम होते हैं ये खास तौर पर मास डिस्ट्रक्शन को करने के लिए बनाए जाते हैं, जिनके कारण इनकी जो रेंज है वो काफ़ी ज़्यादा कम होती है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर Drdo के द्वारा इनके नए रॉकेट सिस्टम में सबसे पहले जो रेंज है उसको काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंड कर दिया जाएगा। ऑलमोस्ट आप 200 किलोमीटर के रेंज के साथ में कह सकते हैं कि जो फायर पावर है वो दोगुनी हो जाएगी। और इसी के साथ में दोनों गाइडेड रॉकेट सिस्टम होंगे, तो इस कारण से ये काफ़ी ज़्यादा प्रिसाइजली अपने जो टारगेट्स है तो उनको डिस्ट्रॉय करने में कैपेबल होंगे। और इसके अलावा अगर आप एक्सपोर्ट मार्केट की बात करते हैं तो एक्सपोर्ट मार्केट के अंदर अब भारत के पास में काफ़ी सारे छोटे-छोटे एलाई कंट्रीज़ आ चुके हैं, जो कि भारतीय हथियारों के ऊपर आने वाले समय में डिपेंड होने वाले हैं। और यही एक बड़ा कारण है जिसके कारण आज के समय में भारत के जो टोटल डिफेंस एक्सपोर्ट्स हैं तो ये ऑलमोस्ट 3 बिलियन यूएस डॉलर के आसपास के हो चुके हैं।
और इस सब के बियॉन्ड भी Armenia, Greece, Cyprus, Indonesia, Philippines जैसे काफ़ी सारे छोटे कंट्रीज़ हैं जो कि भारतीय हथियारों को आने वाले समय में परचेस करेंगे, जिसमें ये air to air missiles, munition, ammunition और इसके अलावा जो हमारे पास में एयर डिफेंस सिस्टम है उनको भी परचेस करेंगे। साथ ही साथ अर्जेंटीना जैसे जो कंट्रीज़ हैं तो इनके साथ में भारत की तेजस और एलसीएच प्रचंड हेलीकॉप्टर को लेकर के भी जो बातचीत है वो काफ़ी ज़्यादा एडवांस स्टेजेस में चल रही है। तो इस कारण से हमारे जो डिफेंस एक्सपोर्ट्स हैं ये आने वाले समय में और ज़्यादा बढ़ेंगे। और इसी के साथ में अगर आप बात करते हैं भारत के अंदर हमारी प्राइवेट इंडस्ट्रीज़ की, तो दोस्तों हमारी जो सोलर इंडस्ट्रीज़ है तो इनके द्वारा अपने दो नए रॉकेट सिस्टम बनाए जा रहे हैं, जिनकी भी जो रेंज है वो आप सब लोगों को 90 से लेकर के 120 किलोमीटर के आसपास की देखने को मिलेगी। और ये जो रॉकेट सिस्टम है तो इन्हें महेश्वरास्त्र नाम दिया जा रहा है, जो कि Drdo से जो टेक्नोलॉजी है उसे कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत बोरो करेंगे। और इसके बाद में आप सब लोगों को भारत के पास में कॉस्ट इफेक्टिव लेकिन काफ़ी ज़्यादा कैपेबल रॉकेट सिस्टम दिखाई देंगे, जो कि आने वाले समय में भारतीय डिफेंस मार्केट में एक काफ़ी ज़्यादा बड़ा जंप लेकर के आएंगे। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी वीडियो के बाद में अब आप सबको क्या लगता है comment सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल के ऊपर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।